हिंद साथियों, Uttarakhand में इस वक्त कोरोना विस्फोट हो गया है। चौंतीस हज़ार चार सौ साठ टोटल केसेस अब तक हुए हैं, जिसमें से आप बड़ी खुशी के साथ कहेंगे कि तेईस हज़ार आठ सौ पिचासी जो हैं लोग ठीक हो चुके हैं, मगर दस हज़ार सात सौ उनतालीस एक्टिव केसेस है। मगर इससे भी ज़्यादा खतरे की बात यह है कि जिन लोगों के टेस्ट रिजल्ट्स नहीं आए हैं वे तो पता नहीं कहाँ घूम रहे होंगे और घर में है या नहीं ये नहीं पता, लेकिन वो नंबर जो है वो है आ, करीबन 12,611, मतलब दस हज़ार सात सौ उनतालीस तो एक्टिव हैं, इसमें 12,611 के टेस्ट रिजल्ट्स अभी आने बाकी हैं। और अगर सरकारी आंकड़ों को ही मान ले कि छः दशमलव छः तीन प्रतिशत ही कोरोना संक्रमित पाए जा रहे हैं टेस्ट करने के बाद, तो चार सौ साढ़े चार सौ के बीच तो इनमें से भी निकलने वाले हैं। अब आप देखिए कि किस प्रकार से आ, कोरोना विस्फोट हुआ है और एक ही दिन में देहरादून में 12 कंटेनमेंट जोन्स घोषित किए गए हैं और अब टोटल कंटेनमेंट जोन्स देहरादून में हो गए हैं सैंतीस। हरिद्वार में तो खैर आप जानते ही हैं कि कंटेनमेंट जोन्स का भी विस्फोट हो रखा है, 370 हो गए हैं। और इसी बीच में हमारा जो सरकारी तंत्र है वे इस महामारी के बीच में तैयारी कर रहे हैं हरिद्वार में एक भव्य कुंभ मेले के आयोजन में, और कहीं ऐसा ना हो कि ये किसी मुसीबत को न्योता देने वाली बात हो, क्योंकि खुद अगर आप देखें कि हमारे जो प्रशासनिक अधिकारी है, शासन के में जो बैठे हुए लोग हैं, वो खुद कह रहे हैं कि अगर दो महीने में कोरोना जो है वो कंट्रोल में नहीं आता तो शायद चीज़ों को संभालना मुश्किल हो जाएगा। और हरिद्वार में आप जानते हैं, जैसा मैंने बताया, बहुत केसेस हैं, बहुत ज़्यादा कंटेनमेंट जोन्स हैं, देहरादून में बहुत सारे कंटेनमेंट जोन्स हो गए हैं। और आ, मतलब इस वक्त ये सोचना कि हमें कुंभ का आयोजन ही करना है, इसके बारे में सरकार को सोचने की आवश्यकता है, क्योंकि आप देख लीजिए कि देहरादून में जितने केसेस हो गए हैं और हरिद्वार में, ये चिंता का विषय है। सरकार सोच समझ के कार्य करेगी, ऐसी उम्मीद करते हैं।